तो दोस्तों Axis bank का इंटरनेट बैंकिंग अगर आपका एक्टिवेट नहीं है दोस्तों तो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि आप Axis bank का इंटरनेट बैंकिंग कैसे एक्टिवेट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग दोनों अलग अलग चीज़ है। तो इंटरनेट बैंकिंग के लिए आपको कौन सी डिटेल्स रिक्वायर्ड है, आपको क्या प्रोसेस करना है इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए, पूरा प्रोसेस मैं लाइव दिखाने वाला हूं दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप पहली बार मेरी चैनल को देख रहे हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Axis bank internet banking activate करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल को ओपन करना है। यहाँ पर सर्च करना है Axis bank और पहला ही वेबसाइट मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों हमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इंटरनेट बैंकिंग का एक्टिवेट कैसे करना है, तो लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको पर्सनल जो शो हो रहा है वहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है तो सबसे पहले यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर हमें क्लिक करना है रजिस्टर here. इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना कस्टमर आईडी एंटर करने को पूछेगा, तो कस्टमर आईडी यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है दोस्तों। कस्टमर आईडी डालने के बाद नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको और भी ऑप्शंस पूछे जाएंगे, जैसे कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ओटीपी या फिर डेबिट कार्ड नंबर, दोनों में से कोई एक ऑप्शन सिलेक्ट करना है। दोस्तों अगर डेबिट कार्ड आपके पास है तो आप डेबिट कार्ड सिलेक्ट कर लो, मोबाइल और ईमेल आईडी आपके पास लॉगिन है तो आप वो भी कर सकते हो। तो दोस्तों जो भी ईजीएस्ट वे आपको लगता है आप यहाँ पर कर दो। तो मैं यहाँ पर डेबिट कार्ड सिलेक्ट करूँगा, डेबिट कार्ड नंबर यहाँ पर डालना है, उसके बाद डेट ऑफ एक्सपायरी यहाँ पर डालना है डेबिट कार्ड का। उसके बाद जो आपका डेबिट कार्ड का पिन है, एटीएम का पिन, वो यहाँ पर डालना है। टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर अभी आपको पासवर्ड के लिए पूछेगा, पासवर्ड कौन सा आप सेट करना चाहते हो, यहाँ से आपको सेट कर लेना है। कैसे करना है तो यहाँ पर नीचे दिया गया है क्राइटेरिया, आपको इसी तरह से करना है। एक स्पेशल कैरेक्टर डालना है, कैपिटल लेटर्स और नंबर्स यहाँ पर डालने हैं। देखो यहाँ पर जो चार चार जो ऑप्शंस है वो ग्रीन होने चाहिए, तभी आपका पासवर्ड वैलिड हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो सेम पासवर्ड यहाँ पर आपको री एंटर कर देना है, फिर से यहाँ पर डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद नीचे यहाँ पर कंफर्म वाले ऑप्शन पर या फिर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों एक ओटीपी आएगा आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे, तो ओटीपी हमें यहाँ पर फिलअप कर देना है दोस्तों और नीचे कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखो you have completed registration internet banking, तो सक्सेसफुली इंटरनेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अभी हमें लॉगिन करना है, तो यहाँ पर हमें अपना कस्टमर आईडी डालना है, जो पासवर्ड सेट किया वो पासवर्ड हमें यहाँ पर फिलअप कर देना है और यहाँ पर जो कैप्चा शो हो रहा है वो कैप्चा यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों यहाँ पर अभी नेक्स्ट में कोई भी तीन के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे, मतलब कि आपको उनके आंसर्स है वो सिलेक्ट करने हैं, आपको अपने हिसाब से उनके आंसर डालने हैं, ताकि जब भी आप अपना पासवर्ड भूल जाते हो दोस्तों तो इन क्वेश्चन की वजह से आप अपना पासवर्ड है वो रिकवर कर सकते हो बड़ी आसानी से। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन शो हो रहा है आप इनको बदल भी सकते हो क्वेश्चन अपने हिसाब से, और पासवर्ड आप जो भी डालना चाहते हो, इनका आंसर जो भी डालना चाहते हो वो डाल सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आपको तीनों जो क्वेश्चन है उनका आंसर है आपको सेट कर लेना है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट में जैसे आप आओगे दोस्तों, कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आपका इंटरनेट बैंकिंग है वो कम्प्लीटली एक्टिवेट हो जाएगा दोस्तों और आप लॉगिन हो जाओगे। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको इंटरनेट बैंकिंग का इंटरफेस शो होगा। तो दोस्तों इस तरह से आप इंटरनेट बैंकिंग axis bank का स्टार्ट कर सकते हो, चालू कर सकते हो। बहुत ही ईजी है दोस्तों, आप अपने ही मोबाइल से भी इंटरनेट बैंकिंग स्टार्ट कर सकते हो और अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में भी कर सकते हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.